नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। आज meenrashi वालों के लिए एक पंद्रह दिन का इतना शुभ मुहूर्त बन रहा है कि इस मुहूर्त में जो भी अगर आप काम सोच रखे हैं आपने, जो भी इष्ट कार्य आप सिद्ध करना चाहते हैं या जो काम बहुत लंबे समय से आपके अटके पड़े हैं उनको गति प्रदान करना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत ज़बरदस्त उत्तम परिस्थिति meenrashi वालों के लिए बन रही है। कारण उसका बनेगा जो आपका सुख स्थान का स्वामी और सप्तम स्थान का स्वामी बुध महाराज है, वो नीच राशि से निकल करके 26 तारीख की दोपहर तीन बजकर के तीन मिनट में Mesh राशि में गोचर करेंगे और वहां पर ये अस्त परिस्थिति में भी हो जाएंगे, वक्री भी हो जाएंगे, परंतु कुल मिलाकर के जो परिस्थिति बुध महाराज की वहां रहने वाली है वो 9 अप्रैल तक रहने वाली है। तो 26 मार्च से लेकर के 9 अप्रैल का समय अगर मैं देखूं तो ये 15 दिन का जो समय आपके साथ चल रहा है ये बहुत एक तरह से शुभ मुहूर्त की तरह है और इस मुहूर्त में आपको अपने सभी काम सिद्ध कर लेने चाहिए। अब आपको कौन से काम आपको सिद्ध करने हैं और कौन से काम आपके बनेंगे वो वीडियो में मैं विस्तार से उसकी चर्चा करता हूँ, परंतु भूमिका में मैंने आपको बता दिया कि इसका कारण बनेगा बुध महाराज, क्योंकि बुध महाराज आपके सुख स्थान के स्वामी का संबंध आपके लग्नेश से होता है, लग्नाधिपति से हो रहा है और दशम स्थान के स्वामी से भी हो रहा है। तो ये बहुत उत्तम परिस्थिति है इस तरह के राजयोग को प्राप्त करने के लिए, जिसका विवेचन मैं आगे करता हूँ। तो सबसे पहले जो परिस्थिति आपको 26 तारीख की दोपहर तीन बजकर तीन मिनट से बनने वाली है वो बनेगी धन संबंधी मामलों में। जो फाइनेंस से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है अगर आपकी इससे पहले चल रही है। अब फाइनेंस से समस्याएं क्या होती है, <clears throat> नौकरी में है हमारा इंक्रीमेंट नहीं लग रहा है, उसके अलावा कहीं लोन की परेशानी चल रही है, पैसा किसी को वापस करना है या हमने किसी को पैसा दे दिया है वो पैसा नहीं मिल रहा है, ये सबसे पहले फाइनेंस की दिक्कत होती है। उसके अलावा अगर हमने कोई फ्लैट बेचना है, ज़मीन बेचनी है, मकान बेचना है या कुछ भी बेचना है, उसका हम उचित दाम चाहते हैं, तो वो फाइनेंस से संबंधित प्रॉब्लम्स है। नौकरी नहीं है, घर में पैसा नहीं है, वो सब फाइनेंस की प्रॉब्लम्स है। तो वो सभी फाइनेंस की प्रॉब्लम्स, पैसों की प्रॉब्लम्स इस समय इस गोचर में आपकी समाप्त होगी। क्योंकि कारण उसका सबसे बड़ा अगर हम समझने की कोशिश करें तो जो बुध महाराज होते हैं वो रजोगुणी प्रधान है। रजगुण, सत्वगुण और तमस गुण, तीन गुण रहते हैं, उसमें सभी ग्रहों में ये निहित रहते हैं। तो बुध महाराज को रजोगुण दिया गया है। रजोगुण का मतलब होता है डिजायर्स, इच्छाएं, जो भी हम भौतिक जगत में सफलताओं के लिए या संसार में समय रहने के लिए जो हम इच्छाएं प्राप्त रखते हैं उन सभी का निर्धारण बुध महाराज करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम नौकरी के बारे में सोचते हैं वो रजोगुण है, पैसे के बारे में सोच रहे हैं, जॉब के बारे में सोच रहे हैं, व्यापार के बारे में सोच रहे हैं, संतान की उन्नति के बारे में सोच रहे हैं, अपने स्वास्थ्य के बारे में सोच रहे हैं, तो ये सभी कुछ जो है बुध महाराज हमें प्रदान करते हैं। वाणी के कारक होते हैं, कम्युनिकेशन भी हमारे को बुध महाराज देंगे। तो ये सभी चीज़ें गुरु के साथ, गुरु के साथ दिक्कत क्या है या गुरु के साथ अच्छी चीज़ क्या होती है, कि गुरु सत्वगुणी है। सत्वगुण का मतलब होता है बैलेंस बनाना, हर चीज में एक सामंजस्य बिठा देना, चीजों को जो टूट गई हैं, जो बिछड़ गई हैं, उनको जोड़ देना। जैसे विवाह में विच्छेद हो गया है, संतान के साथ संबंध नहीं बन रहे हैं, जॉब में कोई प्रॉब्लम्स है, बॉस के साथ संबंध खराब हो गए हैं, लव में कोई रिलेशनशिप्स खराब हो गए हैं, तो उन सभी को देवगुरु बृहस्पति जोड़ देते हैं। क्योंकि बृहस्पति के पास एक गोल्डन टच है, मिडास टच है, जिसको भी छू देते हैं उसको ये सोना बना देते हैं। तो ये परिस्थिति इस समय बुध महाराज को प्रदान करेंगे। उसकी वजह से जो भी आपकी इच्छाएं हैं, जो भी अभिष्ट इच्छाएं हैं, वो सब आपकी सिद्ध होती हुई यहाँ पर नजर आएंगी। उसके अलावा सुख स्थान के स्वामी होते हैं बुध महाराज, तो सुख की चीजों का घर में जो है आपके वृद्धि होगी। अब सुख हमें अपने बच्चों का अगर कोई समस्या चल रही है तो वहां से उससे निवृत्ति हो जाएगी, उनकी नौकरी लग गई, उनको जॉब लग गया। उसके अलावा हमारे को कहीं घर में मकान खरीदने की कोई समस्या है, भूमि खरीदने की कोई समस्या है, घर फ्लैट बेचना है, वो सब इस समय आपका बहुत अच्छा हो सकता है। बैंकिंग क्षेत्र से जो लोग जुड़े होंगे, फाइनेंशियल सेक्टर से जो लोग जुड़े हैं, उनके लिए बहुत उत्तम परिस्थिति यहाँ पर ये गोचर की वजह से रहने वाली है। कृषक, एग्रीकल्चर से जिनका कोई काम है, क्योंकि जो बुध महाराज होते हैं वो नॉन लिविंग थिंग्स, प्लांट्स हो गया या खनिज पदार्थ है हमारे पास, उसके अलावा यात्राओं का है, तो ये सब बुध के द्वारा देखा जाता है। तो इन सभी चीज़ों में कृषकों को, किसान बागवानों को फसलों के उचित दाम मिलेंगे, उनसे उनको लाभ की परिस्थितियां बनेगी। हाउसवाइफ, गृहिणियों के लिए बहुत उत्तम परिस्थिति बुध के साथ जो है देवगुरु बृहस्पति का मिलन है, क्योंकि बुध महाराज जो होते हैं जिस ग्रह के साथ बैठते हैं उसके हिसाब से अपना प्रभाव देना शुरू कर देते हैं। तो इसीलिए ये कार्य क्षेत्र को भी आपके बढ़ाएगा, व्यापार को भी आगे बढ़ाएगा। नौकरी में अगर इस समय आप परिवर्तन करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा समय है। पंद्रह दिन का मुहूर्त आपके लिए जो है नौ अप्रैल तक बहुत शुभ समाचार यहाँ लेकर के आएगा। कोई नौकरी बदलना चाहते हैं, कोई नया अपॉइंटमेंट लेटर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कहीं इंटरव्यू दे रखा है उसके लिए कोई अच्छा चाह रहे हैं, तो बुध महाराज वो सभी आपको इस समय दिला देंगे। उसके पश्चात ये सप्तम स्थान के स्वामी भी होते हैं बुध महाराज, तो यहाँ पर आपके लिए सबसे उत्तम परिस्थिति बनती है व्यापार। व्यापार और पार्टनरशिप दोनों के लिए ये समय बहुत ज़बरदस्त चल रहा है। अब पार्टनरशिप का मतलब होता है हम किसी के साथ भी जो हमारे संबंध है, चाहे वो आपके पारिवारिक संबंध हो, चाहे व्यावसायिक संबंध हो, बिजनेस करते हो तो उनसे लाभ हो जाए। किसी न किसी एसोसिएशन के साथ आप जुड़ेंगे, किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ इस समय आप जुड़ सकते हैं जो नौकरी से संबंधित हो या व्यापार है या पार्टनरशिप है, तो उसमें उन्नति तरक्की यहाँ दिखाई दे रही है। meenrashi वाले जिनका विवाह नहीं हुआ है तो विवाह की बहुत उत्तम परिस्थितियां हैं, विवाह के यहाँ पे चांसेस बन रहे हैं, कोई आपको अच्छा रिश्ता इस समय मिल सकता है, तो ये परिस्थिति यहाँ पर बनी हुई है। दो मकान बनाने की परिस्थितियां या दो फ्लैट्स खरीदने की परिस्थिति या अच्छी परिस्थिति जिसमें व्यक्ति सोचता है कि कहीं और वो इन्वेस्ट कर दे इन चीज़ों पे, ये इन पंद्रह दिनों में आपको मार्गदर्शन प्राप्त होगा। और नौकरी के लिए जैसे मैंने कहा कि दो रोजगार के यहाँ पे आपको अवसर मिलेंगे, दो अपॉइंटमेंट लेटर आपको यहाँ मिल जाए, या ऐसी परिस्थिति जहाँ आपको कोई जॉब छोड़नी है, कोई नई जॉब लेनी है, ये परिस्थिति भी इस समय बुध महाराज का गोचर आपको यहाँ पर दिलाता हुआ नजर आएगा।
विवाह के लिए बहुत उत्तम परिस्थिति बनी हुई है। घर में कोई मांगलिक कार्य इस समय आपके अवश्य होगा। बहुत अच्छी परिस्थिति यहाँ पर बनी है। उस इसी बीच नवरात्रि भी आरंभ हो जाने हैं, हिंदुओं का नव वर्ष जो है, तो उसमें भी आपको ये बहुत लाभ की परिस्थितियाँ जो आपको बुध महाराज और गुरु का मिलन है दिलाता हुआ नजर आएगा। और यहाँ एक जो विशेष परिस्थिति बुध और देवगुरु बृहस्पति के मिलन से होने वाली है, वो है आपका समाज में रुतबे को बढ़ाना। अचानक आपका कहीं समाज में रुतबा बढ़ेगा, कोई आपको कोई पोस्ट मिल सकती है, कोई नई जिम्मेवारी मिल सकती है। उसके अलावा आपका जो है वो ऑरा बढ़ने की पूर्ण रूप से संभावनाएं बन रही है। ऑरा बनने का मतलब होता है व्यक्ति को मान सम्मान मिल जाता है, समाज में कोई पद प्रतिष्ठा मिल जाती है। तो राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े लोग हों, meenrashi वाले हैं, उनके लिए उत्तम परिस्थितियां बनी हुई हैं। चुनाव में विजयश्री प्राप्त करना हो तो ये गोचर बहुत अच्छा लगा है। हालांकि उसके पश्चात ही फिर बुध महाराज अपनी नीच की राशि में आ जाएंगे, परंतु तब तक आपके लिए ये सब काम अपना करके चले जाएंगे, क्योंकि उसके पश्चात सूर्य महाराज का मिलन होना है देवगुरु बृहस्पति के साथ। परंतु उससे पहले जो आपका सुख स्थान के स्वामी का संबंध और सप्तम स्थान कलत्र भाव के स्वामी का संबंध देवगुरु बृहस्पति से होना है, ये बहुत उत्तम परिस्थिति है, बहुत अच्छी परिस्थिति है। उसके अलावा एक और परिस्थिति जो विशेष तौर पर बनने वाली है वो है शनि के द्वारा मंगल का प्रभाव आपके द्वितीय स्थान पर पहुंच जाना, और ये परिस्थिति बहुत अच्छी है, आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं। और भाग्य स्थान पे भी इसकी दृष्टि पहुंचेगी तो सबसे पहले तुम, जैसे मैंने कहा कि कर्म क्षेत्र से आपको पैसे प्राप्त होते हुए नजर आएंगे। उसके अलावा भाग्य का साथ मिलेगा। विदेश में पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, हायर एजुकेशन के लिए कोई प्रयासरत है, उसमें आपको उन्नति तरक्की यहाँ पर दिखाई दे रही है। उसके अलावा ये समय है जो आप अपने स्पाउस से या अपने दंपत्ति से कुछ ना कुछ पैसा यहाँ प्राप्त करेंगे। उनका स्वास्थ्य अगर खराब चल रहा है तो उनका हेल्थ इश्यूज खराब ठीक हो जाएंगे, कोई परेशानी जो हेल्थ खराब थी वो ठीक होती हुई नजर आएगी। ससुराल से, मायके से कहीं ना कहीं पैसा आप इस समय प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत उत्तम परिस्थिति है, एजुकेशन के लिए बहुत अच्छा समय है। सत्वगुणी बृहस्पति जो बुध महाराज को जो एजुकेशन का कारक भी माने जाते हैं, इंटेलिजेंस बुद्धि प्रदान करते हैं, तो यहाँ पर आपको जो है इसका प्रभाव से पढ़ाई में फोकस बढ़ेगा, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में सफलताएं मिलेंगी और अच्छे मार्क्स के साथ जो है आप अपने एग्जाम में सफलता प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। तो ये पंद्रह दिन का मुहूर्त है, meenrashi वालों के लिए बहुत उत्तम परिस्थिति है। आप इसका पूर्ण रूप से लाभ उठाइए। जो काम आपके इससे पहले नहीं हो पा रहे हैं उन कामों को आप आगे बढ़ करके उसकी गति प्रदान कीजिए, उसमें पराक्रम पुरुषार्थ कीजिए, तो ये समय फिर आपके लिए बहुत उत्तम रहने वाला है। तो सत्वगुणी बृहस्पति का रजोगुणी बुध के साथ जो ये मिलन है, जो 26 मार्च से लेकर के 9 अप्रैल की परिस्थिति है, उसके ऊपर आज हमने इस वीडियो में समझा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video, please subscribe the channel. Thanks for watching the video.